एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। क्लास की शुरुआत हम लोग करेंगे रिचुअल से, जो हम लोग शुरू से निभाते आ रहे हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ इमेजेस दिखाई पड़ रहे होंगे। ये नाम है विनर के, जिन्होंने पिछले दिन क्वेश्चन ऑफ the day का सही आंसर करा है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। सारे क्वेश्चन पेपर को आप जो है पेन पेपर से नोट कर सकते हो। आर्मी स्कूल के एग्जाम में ये बहुत ही क्रूशियल और इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ देखते हैं। देखिए, Which of the following ministry has started a pilot project to replace diesel with LNG? तो अगर किन्हीं को LNG का फुल फॉर्म पता है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, और सारे लोग उसे लाइक भी कर दिया करो। लोगों के एफर्ट को अप्रिसिएट करना सीखो आप। तो देखिए, हाल में ही किस मिनिस्ट्री ने जो है डीजल को LNG से बदलने के लिए एक योजना जो है एक प्रोजेक्ट को शुरू किया है, पायलट परियोजना शुरू करी है। तो देखिए, ministry of transportation, ministry of education, ministry of sports या कोल। तो देखिए सबसे पहले ना आपके पास ना देखो एलिमिनेट मेथड जरूर यूज कीजिए। एलिमिनेट मेथड का मतलब ये होता है कि वो चीज़ जो पॉसिबल ही नहीं कि हो सकता हो। तो देखिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। एक तो सबसे पहले मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, जो कि अब देखो कोल पेट्रोलियम से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का कोई मतलब है क्या, तो आप इसे क्या करोगे, एलिमिनेट कर दोगे। अब देखिए सेम चीज़ आपको एक और चीज़ में दिखाई पड़ रही होगी, एक और मिनिस्ट्री में, वो है which is your sports वाला कोटा। तो यहाँ पे देखिए मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स का कोई लेना देना नहीं, तो दोनों कट हो गया। अब देखिए परिवहन का भी डीजल पेट्रोल से लेना देना है और कोल का भी। तो सबसे ज़्यादा नियरेस्ट कौन दिख रहा है आपको, मिनिस्ट्री ऑफ कोल। अब यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पे देखोगे CIL ministry of coal start pilot project to replace diesel with LNG dumpers. तो ये है इसका राइट आंसर। देखिए अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Very next question is Parveen Kumar, जिन्होंने जो है बहुत कम एज में जो है इंडियन कॉन्टिनेंट में अपना नाम रोशन किया और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है टोक्यो पैरा ओलंपिक में। तो इन्होंने कौन सा पार्टिसिपेशन किया था, डिस्कस थ्रो में या फिर शॉर्ट पुट में, हाई जंप में या जेवलिन थ्रो में? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना, आप यहाँ से सबसे पहले उनकी इमेज को देख लो, और ये रहा इनका इमेज, और यहाँ से देख सकते हो Parveen Kumar bags silver in men's T64 high jump, और इन्होंने हाई जंप में क्या किया है, ये मेडल जीता है। और यहाँ से देख सकते हो the teenager, ये नोएडा से जो है रिलेट करते हैं, या ये इनका नेटिव प्लेस है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक बात मैं बता दूं, ओलंपिक पे जिनको जिनको वीडियो चाहिए होगी जीके जीएस की, कमेंट करके आप लोग बताइएगा, आपको जो है वो वीडियो मैं जल्द लाने की कोशिश करूंगा ओलंपिक के ऊपर। और जो हाल में ही सारे जगहों के मेन मेन जो बैंक हैं, यूएन है, सारे लोगों के सीईओ के नाम आपके सामने मैं रख दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Who is the head of the committee set up to review the existence guidance the journalist welfare scheme, यानी कि पत्रकारों को लेकर जो वेलफेयर स्कीम्स चल रही है उसकी समीक्षा करने के लिए जो कमेटी बैठाई गई है, वो जो है उसके जो हेड हैं, यानी कि उनका जो हेड बनाया गया है कमेटी का, वो किन्हें बनाया गया है। तो देखिए ये जो है आपको दिखेगा अशोक कुमार टंडन का नाम आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो देखिए कौन है, यहाँ से देखिए अशोक कुमार टंडन जो है वो कमेटी को हेड करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पे देख सकते हो आप Which country has recently developed a small helicopter. देखिए स्मॉल हेलीकॉप्टर को डेवलप किया गया है किस पर्पस से? Purpose of surveillance work on future Mars mission, यानी कि मार्स मिशन के लिए जो है ये क्या करेगा, सर्विलांस रखेगा, निगरानी करेगा। तो देखिए ये जो है ना चाइना अभी अपने सारे प्रोजेक्ट को, चाइना को पता है कि इन फ्यूचर जो है ना स्पेस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्रूशियल होने वाला है, तो स्पेस के ऊपर ये जो है नज़र बनाए रखने वाला कौन है? चाइना, हमारा दुश्मन। और डी इसका करेक्ट होगा, डी के साथ आपको जाना है। यहाँ से देखिए आपको इमेज दिखाई पड़ रहा होगा, चाइना जो है अभी इसने जो है हाल में ही अपना जो है स्पेस स्टेशन भी लॉन्च कर दिया है और अभी हाल में ही जो है ये इलन मस्क की जो सैटेलाइट थी वो टक्कर होने से बची है, कोलाइड होने से बची है। मैंने शायद current affairs में इसको भी कवर किया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, आपसे मैं क्वेश्चन पूछ दूंगा, IMF का फुल फॉर्म और इसका हेडक्वार्टर आप लोग कमेंट करके बता दीजिए ताकि और लोगों को बेनिफिट हो जाए। तो देखिए what is the total special drawing right allocation made by IMF to India. India को जो है SDR जो दिया गया है वो कितना दिया गया है? तो देखिए यहाँ पे मैं आर्टिकल दिखाऊंगा ताकि आप चीज़ों को आसान भाषा में समझ पाओ। तो 12.57 बिलियन दिया गया है। कितना? 12.57 बिलियन। तो देखिए पहला ही आंसर आपका क्या है, करेक्ट है, ए के साथ आपको जाना था। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Very next question is which state has recently decided to host the defence expo 2022। तो 2022 डिफेंस एक्सपो को किसने जो है मेजबानी करेगा, कौन होस्ट कौन करेगा? तो देखिए गुजरात। जी हाँ, गुजरात इन सब चीज़ों में बहुत आगे रहता है। बट वन मोर थिंग, देखिए यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनेगा ना, गुजरात के अभी आपको दिख रहा होगा चीफ मिनिस्टर कौन है, Vijay Rupani. But right now Vijay Rupani is not a chief minister of Gujarat because उन्हें हटा दिया गया है। अभी नए कौन आए हैं नीचे कमेंट करके बताइए आप लोग। ये क्वेश्चन शायद एग्जाम में आपका आ जाए, नहीं पता है गूगल कर लीजिए। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Recently who has tied up for more than 100 Sky Striker drones. देखिए हाल में ही 100 स्काई स्ट्राइकर ड्रोन को किसने करार किया है, जो किसने करार किया है? नाबार्ड, सुप्रीम कोर्ट, भारतीय स्टेट बैंक या भारतीय सेना। तो देखो ये फनी सा ऑप्शंस है, ये तो <laughs> आप समझ लो कि ये ऑप्शंस क्यों ही दिए गए हैं। ये देखो इंडियन आर्मी ही होगी, डेफिनेट सी बात है, इनका कोई लेना देना नहीं है डिफेंस से। ये भले स्टेट बैंक जो है पैसे देगा बट सारे चीज़ों का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो चलिए एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ लेता हूं। देखो मैं लालची इंसान हूं, क्वेश्चन बहुत सारे पूछता हूं आपसे और आप लोग उस क्वेश्चन को जरूर से जरूर पढ़ा करो। आपको पूछा गया है नाबार्ड जो है, मैं अभी पूछ रहा हूं आप लोगों से, ये किस सेक्टर से रिलेटेड है? तो आप लोग कमेंट करके बताओगे किस सेक्टर से ये रिलेटेड है। ये आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो Indian Army to get more than 100 Sky Striker drone to carry the Balakot type missions. तो ये बालाकोट टाइप मिशंस को कंप्लीट करने के लिए इतने स्ट्राइक ड्रोन्स खरीद रहे हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और उससे पहले थोड़ा सा प्रमोशन, किन्हीं को अगर army public school के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए होंगे, 100 रुपीज़ आप ट्रांसफ़र करोगे, आपको पेपर मिल जाएंगे। और यहाँ से देख लो, नोट्स के लिए 499 का एक छोटा सा ट्रांजैक्शन रखा गया है। देखो मैंने खुद APS को क्रैक किया है और मुझे पता है कि कितने चीज़ों को पढ़ना है, कैसे नाप तोल कर पढ़ना है। लास्ट के 2 मंथ्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और इस आखिरी 2 महीने में कोर्स को कितना छोटा से छोटा रखा जाए कि आप 2 महीने में उसे पढ़ सकते हो और एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। अगर आप पेपर परचेस करने में इंटरेस्ट हो, ये लेना चाहते हो नोट्स मेरे द्वारा हैंड रिटन, आपको ईमेल कर लेना है yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me @iMithunSingh। Paper के लिए आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, आप मेल कर सकते हो या जो भी आपकी मर्जी है वो आप वहाँ पे कर सकते हो, जो मर्जी के आप मैसेज कर सकते हो, आपको पेपर मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ये रहा, Harvinder Singh has become the first ever Indian para athlete to win a medal in dash event at the Para Olympic. देखिए बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुल क्वेश्चन। हरविंदर सिंह ने पहली बार मेडल जीता है, भारतीय पैरा ओलंपिक वो बन गए हैं। तो इन्होंने किस पार्टिसिपेशन, किस इवेंट में पार्ट लिया था? देखिए सबसे पहले मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ, ये रहे, ये देखो, अब आपको सारी इनसाइड मिल चुकी होगी। इन्होंने आर्चरी में किया था, तो ये क्या होगा? Archery is the right answer. तो देखिए आर्चरी कहाँ है आपका? ऑप्शन नंबर आपको दिख जाएगा B, B is the correct answer. Next question की ओर बढ़ेंगे। Next question is which institute is leading the cross border CBDC project undertaken by the central bank in Australia, Singapore, Malaysia and South Africa? तो देखिए IMF, BIS, world bank या ब्रिक्स। देखिए सब एक और बात देखो, मैं फिर से लालच में फंस गया हूं। ब्रिक्स का जो है हेडक्वार्टर, जो ब्रिक्स बैंक का हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, कमेंट करके आप लोग बताइएगा, क्योंकि ये हमारे नेबरिंग कंट्री का सवाल है। ब्रिक्स में सो ब्रिक्स के कौन कौन जो है कंट्री इसमें पार्ट जो है, ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या है, यहाँ पे कौन कौन से कंट्री है, इसका भी आप जो है कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हो। देखिए आप जो है इन सब चीज़ों को जितना ज़्यादा पढ़ोगे ना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये देखो Australia, Malaysia, Singapore and South Africa launch the Sand Bank digital currency scheme. और ये जो है ये जो लॉन्च किया गया है आप यहाँ से देख सकते हो, ये देखिए BIC, यानी कि आपका राइट आंसर कौन जाएगा, आपको जाना था बी ऑप्शन के साथ, किसके साथ? बी के साथ। चलिए आगे बढ़ेंगे और ये रहा question, national wild life day is celebrated on. देखिए नेशनल वाइल्ड लाइफ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 2 अगस्त, 2 सितंबर को, 3 सितंबर को, 4 सितंबर को या फिर 15 सितंबर को। तो देखिए ये जो राइट आंसर है ना, बिल्कुल यहाँ से आप देख सकते हो एक इमेज, और ये रहा love is equal to protection. तो ये है 4 सितंबर 2021, यानी कि ये इसे कब मनाया जाता है? 4 सितंबर को। आगे देखिए आपको जो है ये बताना है कि किसने Hurun India future unicorn list 2021 को जो है टॉप किया है, रसिया, चाइना, यूएसए या फिर सिंगापुर। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है ना, ये आप यहाँ से देख सकते हो। सबसे पहली बात जान लो, यूनिकॉर्न उसे कहा जाता है उस घोड़े को जो ज़्यादा पावरफुल हो, उसके पंख लगे होते हैं, ऐसा ग्रीक मैथोलॉजी में बताया गया कि वो उड़ भी सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना, आप यहाँ से देख सकते हो, इंडिया एडेड 3 यूनिकॉर्न। और ये बहुत सारी बातें हैं, उसे रहने देते हैं। फिलहाल जो राइट आंसर है ना वो मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। इंडिया 3 यूनिकॉर्न ऐड किया है, लेकिन India is the third in the list country the most unicorn. सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा होगा कौन, यूएसए के पास 396 है, चाइना के पास 277 है और यूके के पास 32 है। और हम लोगों के पास कितना है अभी यहाँ से आपने देखा होगा, इंडिया के पास अभी मात्र, यहाँ से आप देख सकते हो, वेट ए मिनट, मैंने कहीं मेंशन किया था but I can't find it. आप जो है पीडीएफ को पढ़ोगे अच्छे से तो आपको दिख जाएगा, मुझे अभी तो फिलहाल नहीं दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं और क्विक पॉइंट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, देखिए recently who has become the fastest batsman to score 20,000 run in a international cricket. तो देखिए विराट कोहली, ऑब्वियसली विराट कोहली अभी सारे रिकॉर्ड आपको बनाते दिखाएंगे, लेकिन 2 सालों से इन्होंने सेंचुरी नहीं लगाई है और कोविड के बाद सबसे ज़्यादा इंडियन को जो प्रॉब्लम दे रहा है शायद ये हो सकता है one of them cricket lover के लिए तो definitely. Who top the recent release the world university ranking? तो देखिए Oxford University is the right answer. Recently RBI has imposed a fine of 25 lakh on which bank? तो एक्सिस बैंक को इन्होंने जो है फाइन लगाया है। तो चलिए क्वेश्चन आ गई है और आप लोग ना एक ही कमेंट में सारा आंसर करना please, I request all of you. देखिए भारत के नेबरिंग कंट्री को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सवाल भी नेबरिंग कंट्री से ही रहने वाला है आज भी। जैसे मैंने पिछले दिन चाइना को पूछा था, आज आपको बताना है भूटान के बारे में। जी हाँ, भूटान की करेंसी कहाँ है, भूटान का जो कैपिटल है वो कहाँ है, ये आपको बताना है। और थर्ड नंबर, भूटान के प्राइम मिनिस्टर कौन है। और एक बोनस क्वेश्चन आप ले लो, अगर कोई 4 नंबर का आंसर करना चाहता है तो कर सकता है, नहीं करना चाहता है तो नहीं कर सकता है। मिस यूनिवर्स रिसेंटली कौन बनी है, इंडिया से रिलेटेड है तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा। Thank you so much for watching this video, please like, share and subscribe. Thank you so much.